Brijbhusan Sharan Singh कुश्ती के दंगल, दौड़ के मैदान, घुड़सवारी के साथ साथ राजनीति के बड़े खिलाड़ी हैं। यूपी के Kaisarganj से बीजेपी सांसद बृजभूषण पर इलाके के विकास का जिम्मा है। आइए अब आपको बता दें कि आखिर कौन है Brijbhusan Sharan Singh. Brijbhusan Sharan Singh सोलहवीं लोकसभा के लिए यूपी के Kaisarganj से बीजेपी के सांसद हैं। Brijbhusan Singh मौजूदा वक्त में भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष भी हैं। Brijbhusan Singh पांच बार लोकसभा के सदस्य चुने जा चुके हैं। साल उन्नीस सौ इक्यानबे में दसवीं लोकसभा के लिए चुने गए। इस दौरान वो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, रेल मंत्रालय, परामर्शदात्री जैसी समितियों के सदस्य रहे। दूसरी बार साल उन्नीस सौ निन्यानबे में फिर से तेरहवीं लोकसभा के लिए सांसद चुने गए। इस दौरान भी वो कई समितियों के सदस्य बने। साल दो हज़ार चार में चौदहवीं लोकसभा के लिए तीसरी बार सांसद बने। साल दो हज़ार नौ में चौथी बार पंद्रहवीं लोकसभा के लिए एक बार फिर सांसद चुने गए। इस दौरान भी वो गृह मंत्रालय, मानव संसाधन विकास समेत कई समितियों के सदस्य रहे। मई दो हज़ार चौदह में पांचवीं बार सोलहवीं लोकसभा के लिए फिर से यूपी के Kaisarganj सीट से सांसद चुने गए। राजनीति के साथ साथ Brijbhusan Sharan Singh को कुश्ती, घुड़सवारी और दौड़ में खासी दिलचस्पी रही है। साथ ही लेखन, गायन और साहित्य से भी Brijbhusan Sharan Singh को खासा लगाव है। Bureau report, India twenty four seven.
में जारी पांच सौ रुपये और एक हजार रुपये के करेंसी नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे।
पीएम नरेंद्र मोदी से मिले निर्देश के बाद नोटबंदी के फायदे बीजेपी सांसद अपने संसदीय क्षेत्र के लोगों को समझाने निकले हैं। इनसे मिलिए ये हैं Kaisarganj से बीजेपी के सांसद Brijbhusan Singh. सांसद साहब सधे सुर में नोटबंदी के फायदे बताकर जनता को साधने निकले हैं। ढोल नगाड़ों और जयकारों के बीच सांसद का हौसला बुलंद है। हौसले से लबरेज सांसद Brijbhusan Singh इधर नोटबंदी के नफे नुकसान इलाके की जनता को बता रहे थे, उधर भीड़ में एक बुजुर्ग किसान हाथ जोड़े सांसद के पास पहुंचा और सांसद महोदय को नोटबंदी के नफे नुकसान भरी महफिल में गिना दिए।
काने में आवाज आए कि नहीं आए? आए तो ऐसे आप लोग खुश हो कि दुखी हो?
खुशी हन दुखी हन दुई बात है।
अच्छा, खुश काहे खो, दुखी काहे खो?
अभी जो झंझट फंसी है, पैसा नहीं निकला।
का झंझट होती है?
जोश से लबरेज सांसद साहब को नोटबंदी से परेशानी की पीड़ा झेल रहे किसान ने सीधा सा जवाब दिया। सांसद के सामने ही नोटबंदी के दर्द का हिसाब दे दिया।
तोरे काने में आवाज आए कि नहीं आए? आए। तो ऐसे आप लोग खुश हो कि दुखी हो?
खुशी हन दुखी हन दुई बात है।
अच्छा, खुश काहे खो दुखी काहे खो?
अभी जो झंझट फंसी है पैसा नहीं निकलत,
का झंझट होती है?
सांसद साहब सियासत के मजे खिलाड़ी हैं, लिहाजा किसान की पीड़ा को हंसी में उड़ा गए। दुख के साथ खुशी पर जुमला किसान पर ही टिका गए।
कौन आई डरी है डर कौन चीज
नहीं, खुशी हो कि सब बराबर हो गई है। ये डरात है ठकुरे के महारे भावना डरा।
बीजेपी सांसद Brijbhusan Singh का सच से सामना हुआ था। किसान का सवाल सीधा लेकिन बेहद गंभीर है। किसान सरकार के नोटबंदी के फैसले से परेशान हैं, सो उसी परेशानी को हिम्मत जुटाकर सांसद के सामने बयान कर दिया। खैर, सांसद का काफिला आगे बढ़ा। लोगों के साथ नई जगह नई चौपाल लगी। नोटबंदी के फायदों का पिटारा लेकर सांसद साहब नए गांव में नई उम्मीदों के साथ पहुंचे। यहां लोगों से सीधा संवाद किया। नोटबंदी के फायदों का जनता को फिर से हिसाब दिया।
भाइयों, मैं आपको बताना चाहता हूं, अभी तक मैंने अखबार में भी नहीं पढ़ा, एक टाली पर छह छह क्विंटल सात क्विंटल हो रही है कि नहीं हो रही? छह सात क्विंटल की एक टाली पर घटौली हो रही है। तीन सौ का रेट है सात। इसलिए नहीं आवाज उठ रही, किसी को विश्वास है ही नहीं। वो सोचता है कि आवाज उठाऊंगा तो कोई फायदा होने वाला नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है। कोई क्या एक आदमी बीमार हो जाए, कहीं भयानक बीमारी अगर हो गई तो या तो जो दो चार बीघा बचा है वो बिक जाए।
एक गांव से दूसरे गांव सांसद का काफिला पहुंचा। नोटबंदी को लेकर हर जगह लोगों की अलग अलग राय थी। कुछ सांसद के सामने नोटबंदी के फायदों में सुर से सुर मिलाते नजर आए, तो कुछ गरीब किसान की तरह नोटबंदी से हो रही परेशानियां गिनाते मिले।
काम इस तरह से प्रभावित है कि जिसका कोई जवाब नहीं। कभी कभी भी कि, किसी टाइम ऐसा कभी मामला नहीं आया था जो आजकल हो रहा है। हम लोग एक महीने से ऊपर हो गया, दस दस पंद्रह पंद्रह हजार रुपए कर्जा हो गए और घर का खर्चा नहीं चल रहा है। नोटबंदी की वजह से सारा मामला है।
हम लोग काम कर रहे हैं, हम लोग को पैसा नहीं मिल रहा है, सारे आदमी परेशान हैं, पेमेंट मिल ही नहीं रहा है, रुपया मिल ही नहीं रहा है। मोदी अच्छे दिन के लिए आए रहे कि बुरे दिन के लिए आए रहे? हमें तो लागत है ये बुरे दिन के लिए आए रहे भैया। जितने गरीब आदमी यहाँ खड़ा है मंडी में, ये लोग काम पावत।
इस दौरान सांसद Brijbhusan Singh से India twenty four seven ने भी बात की। सांसद ने क्या कहा ये भी सुनिए।
सांसद Brijbhusan Singh अपने क्षेत्र में निकले हैं लोगों को नोटबंदी के फायदे बताने के लिए। आइए उनसे जानते हैं कि उनके अनुभव कैसे रहे।
जैसे जब मैं निकला तो तीन चार पांच बैंक मुझे मिले और कोई बैंक ऐसा नहीं था जहां बड़ी लाइन ना हो, कोई बैंक ऐसा नहीं था जहां बड़ी लाइन ना हो। एक आध बैंक में तो ताले बंद मिले। तो मैं अपने मन में विचार करता था कि क्या जवाब मिलेगा, लेकिन मैं दिन भर के अंदर आठ दस कार्यक्रम किया है और हर जगह मैंने बिना किसी भूमिका के इस विषय को छेड़ा है। और आप ये समझ लीजिए इतना जबरदस्त समर्थन है, लोग तकलीफ सहने के लिए इसलिए तैयार हैं कि ये जो कुछ भी हुआ है ये हमारी भलाई के लिए हुआ है। और आज का जो कार्यक्रम हम समझते हैं चार पांच कार्यक्रम में आप भी थे, और ऐसा नहीं था कि मैनेज कार्यक्रम था, मैनेज कार्यक्रम नहीं था, अचानक पहुंचे हम लोग और आपने देखा कि एक भी आदमी ये नहीं कहता है, पढ़ने वाले बच्चे, गरीब आदमी, समझदार आदमी, यहाँ तक गूंगा बहरा भी कहता है अच्छा है। तो अब देश के लिए फैसला अच्छा होगा, यही मान करके पूरी जनता मोदी जी के साथ।
इधर सांसद गांव-गांव जाकर लोगों को नोटबंदी के फायदे गिना रहे हैं, उधर सांसद साहब के संसदीय क्षेत्र में ऐसे कई लोग हैं जो मोदी सरकार के नोटबंदी के फैसले से खासे परेशान हैं।
काम लग नहीं रहा है, पैसा की वजह से जो है साल तेजी पड़ रहा है, इस वजह से काम नहीं लग रहा है। तो क्या किया जाए, हम लोग भूखे हैं। वैसे एक दिन काम करते हैं, चार दिन बैठे रहते, दस दिन बैठे रहते हैं सर। पहले काम लगता था, अब लग ही नहीं रहा है। पहले दो चार दिन में काम मिल भी जाता था कि एक दो दिहाड़ी लग जाता था, चार दिन नहीं लग, फिर भी कोई दिक्कत नहीं होता था। लेकिन अब जो है बिल्कुल पैसा है ही नहीं, तो काम कोई कराने का राजी नहीं है।
हम लोग को काम नहीं मिल रहा है। जिसके यहाँ जाते हैं काम करने के लिए तो कहते हैं भैया पैसे है नहीं। हम लोग मजदूर आदमी मजदूरी करने के लिए खाली यहाँ चौक पे आते हैं, मजदूरी के लिए पैसे ही नहीं है तो मजदूर को मजदूरी कहाँ मिलेगा। बैंक में लोग जाते हैं, कहते हैं कि बाबू पैसे नहीं मिला तो हम लोग को मजदूरी कहाँ मिलेगा। हम लोग के पैसे की दिक्कत से हम लोग को मजदूर को मजदूरी नहीं मिल रहा।
दिक्कत हो रही है सर, बहुत दिक्कत हो रही है। सब लोग खाने के लिए भी पैसा नहीं है इस वक्त, क्या करेंगे? बहुत
अच्छा, क्या क्या परेशानी आ रही है?
पैसा नहीं है तो क्या करेंगे साहब, क्या खाएंगे? धूल माटी खाएंगे।
सर पैसे की दिक्कत से हम लोग को
खेत में भी रकम लगाने के लिए मिलते नहीं।
खेत भी नहीं है कि चलो भाई खेत में पैदा हो गया खाएंगे।
परेशानी हो रही है। हम लोग मजदूर आदमी हैं, मजदूरी करते हैं।
अच्छा, कह रहे हैं कि बहुत फायदा होगा, बहुत, इसका क्या लगता है आपको?
क्या फायदा हो रहा है?
फायदा तो बाद में होगा, अभी तो फायदा नहीं हुआ।
जिसका घर बना हुआ है उसको घर मिल रहा है, जिसके पास घर नहीं है उसको घर नहीं मिल रहा है। क्या करेंगे, वो अपना फूसी में काट रहा है।
सांसद के पास नोटबंदी के फायदों का पिटारा है, जो जिस भी गांव शहर में खुल रहा है खरी खरी सुना रहा है। लेकिन एक सच ये भी है कि नोट बैन से हो रही परेशानी को बताने की हिम्मत सांसद के सामने इस किसान जैसे बिरले ही जुटा पा रहे हैं। जो जुटा पा रहे हैं उसे सांसद जी सियासी हंसी में उड़ा रहे हैं।
तोरे काने में आवाज आए कि नहीं आए? आए तो ऐसे आप लोग खुश हो कि दुखी हो?
खुशी हन दुखी हन दुई बात है।
अच्छा, खुश काहे खो, दुखी काहे खो?
अभी जो झंझट फंसी है, पैसा नहीं निकल नहीं तनिको नहीं डरी है, डर कौन चीज।
का झंझट होती है? अच्छा, नहीं खुशी हो कि सब बराबर होगी। <laughs> ये डरात है ठकुरे के महारे भावना डरा।
Ambikeshwar Pandey, India twenty four seven, Gonda.